इस कारिक्रम के प्रस्तुत करता हैं सद्गुरू मेडिकोस डॉक्टर रितेश और थोय स्पेशलिस्ट एवरी संडेग एलेवन अम तो त्री पीम सद्गुरू मेडिकोस नियर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सामबा डॉक्टर नितिका भाली शर्म MPBS DGO गाइनलोजिस्ट लेटी डॉक्टर एवरी मंडे और थर्स्ट्रे अपोइंटमेंट नमबर 8492093988 आज गुरू गोविंद सिंग जी का प्रकाश पर्व पूरे विश्व में बड़ी धूम धाम से मनाया जा रहा है वहीं डिस्टिक रजौरी के गुरू द्वारा सरानू में भी गुरू गोविंद सिंग जी का प्रकाश पर्व दूम धाम के साथ मनाया गया सभी धर्मों के लोगों ने एक साथ मिलकर एक लंगर खाया और एक तभाई चारा कायम रखा सरबजीत सिंग के रिपोर्ट नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं ओन्लाइन गुरू गोविंद सिंग का प्रकाश पर्वारा से बनाया जा रहा है आई यह जाते हैं गुर्दवारा परबंदत कमेटी के परदान कैप्टर गोविंद सिंग से कैसी प्यारियां उन्हों ने इस गुरू गुर्व को लेकर गई है प्रकाश पर्व जो की पूरे विश्व में बड़ी उत्सार उलास के साथ बनाया जा रहा है सरानु गुर्दवारे में बड़ी उत्सार उलास से बनाया जे कैसी त्यारियां आपने गुरू गोविंद सिंग के परकाश पर्व को लेकर यहां पर गई है वाई गुरू जी का खालसा वाई गुरू जी की खते सबसे पहले मैं सरदार सर्व जी सिंग जो जेके चनल के प्रिपोर्टर हैं वो हमेशा इस गुरू कर में गुरू कर की जो इसकी यहां का जो कोई भी हम प्रोग्राम करते हैं इसका ये हर जगा देशते हैं हम इनका बहुत दनवाद करते हैं सहब एकमाल श्रीगुरू गोविनसिंग माराज के परकाश बर्व की मैं सारी मनवता को बदाई देता हूं श्री गुरू भुविन सिंग माराज जो सब के गुरू थे उन्होंने नौ साल की उमर में ही अपने पिता श्री श्री गुरू तेख बाहतर माराज को दिल्दी में कुर्बानी देने के लिए बेजा और उन्होंने कहा था कि मेरे एक यदीम होने से अगर लाख हूं यतीम होने से बच जाएं तो इसमें मैं कुछ गल्ट नहीं समझे दूसरे पासे जब वो खुद पिता बने तो अपने चारू बेटे अपनी माता सब को सब्बंस जो उनको शाहिद होना पड़ा इस देश की खातर इस धर्म की खातर उस महान गुरू ने इस हिंदोस्तान के लिए जिसका नक्षा कुछ और उना था बदल के रख दिया और आज उनका हम जो परकाश पर्व है इस गुर्दवारा स्राहनू में दून दाम से बना रहे हैं हर मज़ब हर दर्म की तलक रखने वाले लोग यहां पहुंच रहे हैं नस मस्तक होते हैं गुरू साहब को हम यहां पर सब कठे मिलके उत्सा के साथ सब उसके इस गुर्व को बना रहे हैं जम्मों से हमने एक परसिद जो किर्तनिय वो आए हुए है उनका प्रवचन चल रहा है और यहां पर हम सब मिलके कोशिच करके लंगर सब की सेवा करते हैं और संगत का बड़ा सा योग है हर एक वाक्ष के लोग यहां आके अपना नस्मत को होते हैं और इतना ही हमें फिर सभी को गुर्व गोविन से महराज के परकाश परफ़ किया लाख लाख बदाई लेता है